नमस्कार दोस्तों, स्वागत एक बार फिर से आपका Success Classes में। जैसा कि आपको पता है, हम लोग विजन का जो आईएएस का टेस्ट सीरीज है प्रीलिम्स 2021 के लिए, उसको हम लोग जो कि कवर कर रहे हैं। तो अभी तक हमने दो टेस्ट जो कि कवर कर दिया है, दोनों टेस्ट जो कि पॉलिटी के थे, ठीक है, चार चार पार्ट में करके दोनों टेस्ट कवर है। तो आप जाके प्लेलिस्ट में वीडियो पड़ा है, आप देख सकते हैं अगर अभी तक आपने देखा नहीं होगा। आज हम जो टेस्ट सीरीज देखेंगे वो एंशिएंट इंडिया का है। अगर आप इसको विजन का टेस्ट सीरीज में देखोगे सीरियल वाइज तो ये टेस्ट नंबर फाइव होगा। देखो हमने थर्ड और फोर्थ वाला टेस्ट सीरीज छोड़ दिया, क्यों? क्योंकि वो जियोग्राफी का था और जियोग्राफी का अगर आप देखोगे पिछले कुछ सालों से यूपीएससी के एग्जाम में तो जो जियोग्राफी का स्टैटिक पोर्शन है ना, वहाँ से क्वेश्चन बहुत कम आता है। तो ज़्यादातर आप इसका टेस्ट विजन का टेस्ट नंबर थ्री फोर देखोगे तो स्टैटिक पोर्शन बहुत ज़्यादा कवर है। तो इसको हम लोग करेंगे, अभी स्किप किया है क्योंकि इसका कॉस्ट बेनिफिट बहुत कम है। इसको हम लोग अभी स्किप किया तो इसका मतलब नहीं कि इसको हम स्किप करें, इसको हम लास्ट में करेंगे जब हमारा लगभग मैक्सिमम टेस्ट का पोर्शन खत्म हो जाएगा तब हम इसको भी कर लेंगे। तो फटाफट शुरू करते हैं। आज का जो ये आपका टेस्ट नंबर थर्ड है हम Success Classes पे, और विजन का अगर सीरीज में देखो तो ये पाँचवा होगा, ठीक है। तो ये क्या कौन सा टेस्ट है? ये एंशिएंट इंडिया से संबंधित टेस्ट है। एंशिएंट इंडिया प्लस थोड़ा बहुत करंट अफेयर आपको इसमें देखने को मिलेगा। तो आज हम जो टेस्ट शुरू कर रहे हैं एंशिएंट इंडिया का है। तो चलो फटाफट से स्टार्ट करते हैं, और तब तक जो भी दोस्तों जो कि चैनल में नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाए। तो क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं एंशिएंट इंडिया का अपना। नाट्य शास्त्र के संदर्भ में आपसे बात करें, पहला स्टेटमेंट का यह नाटक, नृत्य और संगीत कला पर आधारित एक ग्रंथ है। ओके, सेकंड कह रहा है इसकी रचना भरत मुनि द्वारा की गई। देखो दो स्टेटमेंट में क्या बताइए आप, इसकी रचना भरत मुनि द्वारा ही की गई, क्या ये सही है? आपसे सही पूछा है। ऑप्शन ए केवल एक, बी है केवल दो, सी है दोनों, डी है कोई नहीं। तो इसका देखो जो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, जो नाट्य शास्त्र है वो नृत्य संगीत कला पर ही आधारित है, जो कि एक पूरी इनकी जो कि शास्त्र है, पुस्तक एक तरह से कह सकते हो, जिसको किसने लिखी है, भरत मुनि द्वारा इसकी रचना की गई। तो हमारा दोनों ऑप्शन इसका सही होता है, तो ऑप्शन सी इसका सही होता है, पहला दूसरा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। चलते हैं सेकंड स्टेटमेंट, वीरशैववाद, ठीक है, इसके संदर्भ में आपको बताना कौन सा कथन सही नहीं है, मतलब कौन सा गलत है ये बताना आपको, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट कर रहा है इसने दृढ़तापूर्वक सभी मनुष्यों की समानता का समर्थन किया, ओके। सेकंड कह रहा है इसने पुनर्जन्म के सिद्धांत सिद्धांत पर संदेह व्यक्त किया, ओके। थर्ड, इसने जैन धर्म की शिक्षाओं का समर्थन किया, ओके। डी, इसने विधवाओं और पुनर्विवाह की अनुमति प्रदान की। देखो ये चार स्टेटमेंट आपको बता रहे हैं कौन सा इसमें गलत है, आप क्योंकि आपसे स्टेटमेंट कौन सा पूछा है, गलत पूछा है। तो देखो जो इसमें ये पहला स्टेटमेंट है बिल्कुल सही है कि इसने जो कि समानता पर बल दिया, इसने पुनर्जन्म के सिद्धांत पर भी जो कि एक तरह से संदेह व्यक्त किया, ये भी सही है। इसने विधवा विवाह पुनर्विवाह को अनुमति प्रदान की, ये भी सही है। लेकिन इसने जैन धर्म की शिक्षाओं का समर्थन किया, ये गलत है। क्यों? क्योंकि ये जो, जो आपका वीर शैववाद था तो वहाँ पर जो कि आपका एक तरह से वीरशैववाद जो है, इनका दूसरा नाम आप देखोगे क्या है, लिंगायत, ठीक है। तो लिंगायत के ही लोग थे ये, जो कि जो हिंदू धर्म की मान्यताएं थी उसको ये इत्तेफाक नहीं थे। ये जाति व्यवस्था से जो कि जाति व्यवस्था को समाज में ख़त्म करना चाहते थे, ठीक है। और ये जो कि जैन धर्म का जो वर्चस्व कर्नाटक साइड हो गया था, तो उसको ख़त्म करने के लिए जो कि जैन धर्म का समर्थन नहीं करते बल्कि जैन धर्म का विरोध करते थे उनकी शिक्षाओं का, ठीक है। तो चलो देखते हैं थोड़ा सा और वीरशैववाद के बारे में डिटेल्स समझते हैं अपने एक्सप्लेन सीरीज में। चलो देखो यहाँ से हम लोग देखते हैं वीरशैववाद के बारे में थोड़ा सा डिटेल समझते हैं। देखो वीरशैववाद आंदोलन बारहवीं शताब्दी में कर्नाटक में प्रारंभ हुआ, ठीक है। ये भी ध्यान रखना कहाँ से प्रारंभ हुआ, कर्नाटक में हुआ। इसका नेतृत्व बसवन्ना ग्यारह सौ छः से अड़सठ तक एक ब्राह्मण द्वारा किया गया था, ठीक है। एक ब्राह्मण थे बसवन्ना, उनके द्वारा इसका नेतृत्व किया गया था। उनके अनुयायी जो कि वीर शैव यानी शिव के नायक या लिंगायत, लिंग धारण करने वाले के नाम से जाने थे, जाते थे, ठीक है। जो लिंगायत थे वो कौन थे, वीर शैववाद के अनुयायी थे, ठीक है। वीर शैव सभी मनुष्यों की समानता के विचार पर प्रबल समर्थक थे, जैसा कि हमारा पहला स्टेटमेंट कह रहा था। ये ब्राह्मणवादी जाति व्यवस्था और महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार एवं बाल विवाह के विरोधी थे। देखो बाल विवाह के भी विरोधी थे, ये भी ध्यान रखना। ये सभी प्रकार के कर्मकांड और मूर्ति पूजा के भी विरोधी थे, ठीक है, ये भी आप ध्यान रखना। मतलब एक तरह से जो ब्राह्मणवाद जो प्रदर्शित करता है उस सभी चीज़ों के ये विरोधी थे, ठीक है। फिर देखो आगे क्या कह रहा है, लिंगायतों ने ब्राह्मण द्वारा प्रतिपादित जाति व्यवस्था और कुछ वर्गों को अपवित्र मानने के विचार को चुनौती दी। उन्होंने पुनर्जन्म के सिद्धांत पर भी प्रश्न उठाए, ठीक है, पुनर्जन्म को भी ये नहीं मानते थे। इसी वजह से लिंगायत ऐसे लोगों को अनुयायी बनाने में सफल है जो ब्राह्मणवादी सामाजिक क्रम में अधिकारहीन या उपेक्षित थे, ठीक है। अब देखो लिंगायतों ने कुछ ऐसी प्रथाओं को भी प्रोत्साहित किया जो धर्मशास्त्रों में वर्जित थी। जो देखो ब्राह्मणवाद के, ब्राह्मणवाद जो था धर्मशास्त्र, उसके आधार पर देखोगे आप कहोगे ये वर्जित, उस आधार पर कहा जाता था कि ऐसे कुछ क्रियाएं हैं या कर्म है जो वर्जित है, लेकिन इसको जो लिंगायत है उसको उन्होंने इसको प्रमोट किया, जैसे प्रौढ़ विवाह और विधवा पुनर्विवाह, ये इनको समर्थित करते थे, इनको समर्थन देते थे, ठीक है। लिंगायतों का विश्वास है कि मृत्यु के बाद उपासक का समावेश भगवान शिव के साथ हो जाएगा और वह इस संसार से वापस नहीं आएगा, इसलिए जो कि ये पुनर्जन्म के बात को जो है कि उस पर संदेह करते थे। और देखो इन्होंने क्या बताया, ये धर्मास्त्रों में विहित अंत्येष्टि संस्कार यानी अंतिम संस्कार जैसे दाह संस्कार की परंपरा का पालन नहीं करते थे। ये भी ध्यान रखना कि ये दाह संस्कार से पालन नहीं करते, क्योंकि यूपीएससी में ऐसे स्टेटमेंट आपको मिल जाएंगे क्वेश्चन में, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। दूसरा देखो ये इनकी जो जैन धर्म के प्रति रीति थी वो विरोधी जो कि तत्व था, मतलब ये विरोधी विरोध करते थे जैन धर्म का। बारहवीं से तेरहवीं सदी के दौरान कर्नाटक में, में इनका प्रभुत्व था। अब देखो एक अभिलेख है अबला अबालूर अभिलेख, ठीक है। अबालूर अभिलेख के अनुसार जैन धर्म को समाप्त करने के लिए बृहद पैमाने पर जैन मंदिरों को क्षतिग्रस्त करना इनका मुख्य साधन था, जो आपका लिंगायत लोग थे, ठीक है। इनका जो कम्युनिटी था ये जो कि जैन धर्म के मंदिरों को जो कि उनको नष्ट भी करते थे, फिर बाद में इनका पुनः पुनः प्रयोग और जीर्णोद्धार भी किया गया, इसके भी उदाहरण आपको मिलते हैं, ठीक है। तो इस आधार पर आपका आंसर आपने देख लिया कि ये जैन धर्म के समर्थक नहीं थे।
Next question, question number three की तरफ चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो आपसे कह रहा है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा मौर्य साम्राज्य के पतन का कारण नहीं है। देखो पहला स्टेटमेंट का है उत्तर पश्चिम सीमा में से सिकंदर का आक्रमण, ओके। दूसरा कह रहा है परिधि क्षेत्रों में लोहे के औजारों एवं हथियारों का प्रसार, ओके। अशोक की नीतियों के विरुद्ध ब्राह्मणवादी प्रतिक्रिया, ओके। विशाल सेना के रखरखाव के कारण वित्तीय संकट। देखो जो विशाल से रख सेना था उस पर जो कि रख रखाव उस पर खर्चा अधिक बढ़ गया था। जब अशोक का पतन हुआ, अशोक की जब मतलब कह सकते हो मृत्यु हुई, उन्होंने जब युद्ध वुद्ध सब छोड़ दिए, तब जाके जो कि जो मौर्य समाज था उसका पतन होना शुरू हो गया था अशोक के बाद से, ठीक है। तो उस समय जो विशाल सेना था उसका वित्तीय खर्च जो कि बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, तो ये सही स्टेटमेंट है और हमसे गलत पूछा है, ठीक है। इस कारण जो कि मौर्य समाज का पतन होने का ये भी एक कारण था। जो अशोक की नीतियाँ थी वो ब्राह्मणवादी की प्रतिक्रिया थी, वो ब्राह्मणवादी के विरुद्ध था, इसलिए ब्राह्मणवादी जो कि अशोक की नीतियों से जो कि इत्तेफाक नहीं रखते थे, तो ये भी सही है। इनका भी रोल था अशोक के जो मगध साम्राज्य था उसके पतन में मौर्य साम्राज्य। तो देखो बी स्टेटमेंट जो करे परिधि क्षेत्रों में लोहे के औजारों एवं हथियारों का प्रसार, जी हाँ, पहले क्या था कि जो लोहे का औजार और हथियार थे वो मगध तक ही सीमित थे, लेकिन अब क्या हुआ धीरे धीरे चारों तरफ जो इर्द गिर्द राज्य है वहाँ पे भी जो कि लोहे के औजार हथियार जो कि बनना शुरू हुआ, इसका फैलाव होने लगा और इसका सेल होने लगा, तो इस वजह से भी जो आसपास के राज्य थे वो थोड़ा से ताकतवर बन गए थे, ठीक है। तो ये भी उनके पतन का एक कारण है। पहला स्टेटमेंट जो कर रहा है उत्तर पश्चिम सीमा से सिकंदर का आक्रमण, जी नहीं ये गलत है, क्योंकि देखो जो जब सिकंदर आया था ना तो वो पोरस से जो कि युद्ध लड़ा था झेलम नदी के किनारे, झेलम और चेनाब नदी के किनारे, और वो वहीं से वापस चला गया, वो अंदर आया नहीं क्योंकि उसकी सेना ने वो अंदर आने से मना कर दिया। और उस समय जो कि घनानंद, ये एक स्टेटमेंट बन सकता है कि सिकंदर के समय जो कि मगध का साम्राज्य कौन, सम्राट सम्राट कौन था, तो घनानंद थे, ठीक है। तो घनानंद से वो युद्ध करने आया नहीं क्योंकि इनकी एक विशाल साम्राज्य, विशाल सेना थी, विशाल ताकतवर सेना थी, तो वो उनकी सेना ने वापस वहीं से जो कि सिकंदर की सेना वापस चली गई वहीं से, तो ये एक कारण नहीं है, लेकिन बाकी बी सी डी एक कारण है, तो हमारा स्टेटमेंट जो ए होगा वो सही हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखो करंट का है। क्वेश्चन नंबर फोर आपसे कह रहे हैं भारत में दूरसंचार के संदर्भ में राष्ट्रीय संख्यांकन योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट आपसे कह रहा है यह भारत में टेलीफोन सेवाओं के लिए संख्याओं के उपयोग एवं आवंटन हेतु दिशा निर्देशों का एक समूह है, ओके। सेकंड स्टेटमेंट का हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ द्वारा एक नई संख्यांकन योजना की अनुशंसा की गई है। आपको सही बताना है। तो देखो जो पहला स्टेटमेंट है ये बिल्कुल सही है कि यह भारत में टेलीफोन सेवाओं के लिए संख्याओं के उपयोग एवं आवंटन हेतु एक दिशा निर्देश का एक समूह है, राष्ट्रीय संख्यांकन योजना, ठीक है। दूसरा ये करें, ये देखो अंतर्राष्ट्रीय दूर दूरसंचार संघ का नहीं है, ये जो कि ट्राई जो आपका है इंडिया का टेलीकॉम सर्विस से संबंधित एक जो अथॉरिटी है, तो ये इसका एक योजना है, ठीक है। इसके तहत जो कि इसको लाया गया है और ये इसके बारे में दिया है। इसमें क्या होगा, जो आपका टेलीफोन नंबर उनको एक यूनिक आईडी देने का काम किया जाएगा तथा ये एक दिशा निर्देश का एक समूह है ये योजना के तहत जो कि तैयार किया गया है। तो इस आधार पर देखो हमारा सेकंड सही गलत हो जाता है, पहला सही तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, क्योंकि आपसे सही क्वेश्चन पूछा था। Question number five, next question की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ख्याल या ख्याल संगीत के संदर्भ में आपसे निम्न कथनों पर विचार कर रहा है। पहला स्टेटमेंट है ख्याल की संगीत रचनाओं को कव्वाली कहा जाता है। ओके, सेकंड कह रहा है पूर्वी ख्याल की धीमी शैली है और पंजाबी शैली ख्याल की द्रुत शैली, मतलब पूर्वी पूर्वी ख्याल जो है उसकी शैली जो कि धीमी है, जबकि पंजाबी ख्याल की शैली तेज है। ओके, थर्ड कह रहा है ख्याल की उत्पत्ति का श्रेय अमीर खुसरो को दिया जाता है। ये आपके सामने तीन स्टेटमेंट है, आपको जो कि सही ध्यान रखना, सही स्टेटमेंट सही ऑप्शन बताना है। ऑप्शन ए केवल एक और तीन, बी है केवल दो, सी है केवल तीन, डी है दो, दो और तीन। तो इस आधार पर आप देखो आपका जो पहला स्टेटमेंट है ये गलत है। क्यों गलत है? खव्वा जो आपका ख्याल की संगीत रचनाओं को कव्वाली नहीं कहा जाता है, इसको क्या कहते हैं हम लोग, इसको कव्वाली नहीं कहते, बल्कि इसको हम लोग आपका आ, एक सेकेंड, जी हाँ, इसको बंदिश कहा जाता है। ठीक है, जो ख्याल की संगीत रचना है उसको कव्वाली ना कहे, उसको क्या कहते हैं हम लोग, बंदिश कहा जाता है। ये ध्यान रखिएगा, बंदिश जो कि ख्यालों का ख्याल, ये जो कि अब बंदिश क्या होता है, ये देखो दो से आठ लाइन का जो कि एक छोटा संगीत होता है, लघु संगीत होता है, जो कि आपका बंदिश कहलाता है, जो कि ख्याल से ही मिलके बनता है। तो पहला स्टेटमेंट हमारा इस आधार पर देखोगे तो गलत हो जाता है। ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट देखो, जो पूर्वी ख्याल और पंजाबी शैली का ख्याल की बात कर रहा है, ये गलत है। दरअसल ये पूर्वी ख्याल पंजाबी शैली ख्याल होता ही नहीं है। जो ये पूर्वी पंजाबी शैली का होता है वो ठुमरी होता है। ठीक है, ठुमरी जो होता है वो जो कि पूर्वी में धीमी होती है, जबकि पंजाबी शैली में तेज हो, तीव्र गति से गाया जाता है। तो दूसरा स्टेटमेंट गलत हो गया। तीसरा देखो, ख्याल की उत्पत्ति के श्रेय अमीर खुसरो को जाता है। जी हाँ, बिल्कुल सही है, ख्याल की उत्पत्ति का श्रेय अमित अमीर खुसरो को ही जाता है। तो ऑप्शन सी इसका सही होता है, पहला दूसरा गलत है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तो question number six. Question number six देखो आपसे कह रहा है, हाल ही में मरुस्थलीय टिड्डियों के झुंडों द्वारा उत्पन्न खतरे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठीक है, ये करंट का न्यूज का आपका क्वेश्चन है। टिड्डियाँ लघु श्रृंगीय तृणभोजी जीवों की एक प्रजाति है। ओके, सेकंड कह रहा है ये मुख्य रूप से यूरेशिया की टुंड्रा घास भूमियों में पाई जाती हैं। ओके, देखो आप आपको सही पूछा, आपका ऑप्शन ए है केवल एक, बी है केवल दो, सी है दोनों, डी है कोई नहीं। अगर आप ध्यान से पढ़ोगे, एक सेकेंड, ये तो बार बार इसका स्क्रीन डिस्प्ले पर आने की आदत हो गई है। चलो फटाफट से हम लोग देखते हैं जो टिड्डियों के बारे में क्वेश्चन आपसे पूछ रहा था। तो देखो जो सेकंड स्टेटमेंट आप पढ़ोगे आपको खुद ही इसको पढ़ के ही लगेगा अटपटा। देखो क्या टिड्डियाँ टुंड्रा घास भूमि में पाई जाती है। टुंड्रा मतलब जहाँ पे जो कि ठंडी ज़्यादा पाई जाएगी, ठीक है, ठंडी वाली घास भूमि में तो आपको टिड्डियाँ देखने को नहीं, आपको टिड्डियाँ कब देखने को मिलती है, जब गर्मी का मौसम होता है, धूप तेज होती है तब ना देखने को मिलती है। तो टुंड्रा घास भूमि में कहाँ होगी, ये तो आपका जो कि मरुस्थली जो घास भूमि होती है वहाँ पर देखने को मिलती है। अफ्रीका से लेके आपको पंजाब, इंडिया का जो पंजाब वाला एरिया है वहाँ तक जो देखोगे आप मरुस्थली एरिया है और ऐसी घास भूमि में जो कि देखने को मिलती है। तो सेकेंड स्टेटमेंट गलत है, पहला जो कि सही है, टिड्डियाँ लघु श्रृंगी तृणभोजी जीवों की एक प्रजाति है। तो पहला ऑप्शन आपका सही है, सेकंड वाला गलत है, तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, आपका एनसीईआरटी से उठाया हुआ क्वेश्चन है। कमल महल और महानवमी डिब्बा का निर्माण किस राज्य की उल्लेखनीय विशेषता थी? ऑप्शन ए है विजयनगर, चंदेल, पाल और राष्ट्रकूट। देखो इसका जो सही आंसर है विजयनगर। अब देखो ये जो कमल महल था ना, ये एक शाही इमारत था जो कि बहुत ही भव्य सुंदर था। इसमें जो कि जो महल की जो आपकी राजा की रा, राजशाही महिलाएँ होती थी उनके भ्रमण के लिए इसको बनाया गया था। और दूसरी बात इसमें जो कि राजा अपने मंत्रियों के साथ मीटिंग भी ऑर्गेनाइज करते थे कमल महल, ठीक है। दूसरा देखो जो आपका महानवमी डिब्बा है, ये महानवमी डिब्बा जो कि एक तरह से कैसे लोग पूजा स्थल था, सांस्कृतिक रूप में एक पूजा स्थल, जैसे हमारे यहाँ जो होती है महानवमी दुर्गा पूजा होती है, ठीक है, ऐसा ही कुछ, और दसवीं पूजा होता है, ऐसा कुछ समथिंग ये फेस्टिवल था जिसको जो कि जहाँ पे जो कि राजा अपने पराक्रम, वीर और शौर्य का जो कि प्रदर्शन करता था। तो इस तरह का एक त्यौहार था, त्यौहार के रूप में मनाया जाता था। तो ये किससे संबंधित है? विजयनगर से ही संबंधित है। उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, question number eight. Question number eight देखो चित्रकला से संबंधित है। सित्तनवासल चित्रकला के संदर्भ में आपसे निम्न कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट करा है इस चित्रकला को पांड्यों द्वारा संरक्षण प्रदान किया गया था। ओके। सेकंड करा यह चित्रकला बौद्ध मंदिरों की छतों पर की गई थी। दो स्टेटमेंट आपको बताना कौन सा सही है। ऑप्शन ए केवल एक, बी है केवल दो, सी है दोनों, डी है कोई नहीं। देखो जो सित्तनवासल आपका चित्रकला है ना, ये जो कि तमिलनाडु में आपको देखोगे तो पल्लव, पांड्य और जो आपका चोल राजवंश थे उनको द्वारा जो कि इसका संरक्षण किया गया था, वो लोग जो कि इसको इसमें काफ़ी फेमस था। सित्तनवासल चित्रकला एक गुफा जो कि चित्रकला है, ठीक है। इसका देखो एग्जाम्पल देखो तो तिरई तिरवीपुरम एक गुफा की चित्रकला है और दूसरा जो कि आपका सित्तनवाल स्थित जैन गुफा है, ठीक है, जैन गुफा है जो कि सित्तनवाल में स्थित है, उसमें जो है कि इस इस तरह की चित्रकला देखने को मिलती है। तो सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है कि ये बौद्ध मंदिरों की छतों पर बना गया, जी नहीं, ये जो कि जैन मंदिरों की छतों पर बनाया गया है। तो दूसरा स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाता है। अब पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही कि इसको पांडवों द्वारा भी संरक्षण प्रदान था, तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाता है। थोड़ा सा और इस चित्रकला के बारे में समझते हैं। देखो इसमें क्या होता है, इस चित्रकला में जो गुफाएँ होती थी उसकी छतों पे और उसमें जो मंदिर गुफाओं में बनता था उसके दीवारों पे और उसके बरामदों में जो कि चित्रकला इस तरह की बनती थी। थोड़ा सा पांड्य के पांड्य राजाओं के संबंध में समझे तो पांड्य जो राजा थे इनका जो प्रतीक चिन्ह था वो मत्स्य था, यानी मछली इनका एक प्रतीक चिन्ह था, ये ध्यान रखते रहिए आप लोग। और पा, पांड्य में दो उपाधियाँ काफ़ी फेमस थी जो राजा धारण करते थे, एक था थिन्नावर आपका, ठीक है, थिन्नावर, दूसरा था आपका मिनावर। मिनावर और थिन्नावर जो कि एक उपाधि थी जो कि राजा लोग धारण करते थे पांड्य राजाओं में, ठीक है। अब पांड्य राजाओं के संबंध में एक बुक है जिसको कहते हैं मदुरै कांजी, ठीक है। मदुरै कांजी एक बुक है जिसमें जो कि पांड्य देश की आर्थिक और जो है कि उनकी सामाजिक स्थिति का विवरण देखने को मिलता है। और साथ ही आप पांड्य के संबंध में एक और चीज़ जानते रहिए, इसी बुक में जो है कि पांड्य के एक बंदरगाह है, समुद्री बंदरगाह है, जिसका नाम है कोरकई। ठीक है, ये ध्यान रखिए, कोरकई बंदरगाह किससे संबंधित है? पांड्य शासन, पांड्य राजाओं से या पांड्य का जो राज्य एरिया था वहाँ से संबंधित। काफ़ी फेमस है, इसी बुक में इनका जो कि काफ़ी वर्णन मिलता है। ठीक है, उम्मीद आपको समझ में आया, आया होगा। मदुरई कांजी एक बुक था, उसी में जो कि पांड्य का जो कि सामाजिक और आर्थिक स्थिति का वर्णन किया गया, तो आप बुक का भी नाम ध्यान रखेंगे। Question number nine, next question की तरफ चलते हैं। काफ़ी फेमस क्वेश्चन है, इक्ता प्रणाली के संदर्भ में आपसे बात कर रहा है। ठीक है, इक्ता का प्रशासन मुक्तियों द्वारा किया जाता था, पहला स्टेटमेंट है। दूसरा कह रहा है कि सुल्तान फिरोज शाह तुगलक ने इक्ता को वंशानुगत बना दिया था। आपको सही स्टेटमेंट चुनना है, ऑप्शन ए केवल एक, बी है केवल दो, सी है दोनों, डी है कोई नहीं। तो देखो जो पहला स्टेटमेंट है आपका कि इक्ता का शासन मुक्तियों द्वारा किया जाता था, जी हाँ बिल्कुल सही है। जो इक्तेदार होता था उनको मुक्ति या वली कहा जाता था, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। दूसरा स्टेटमेंट जो कह रहा है कि सुल्तान फिरोज शाह तुगलक ने इक्ता को वंशानुगत, जी हाँ बिल्कुल सही है। सुल्तान फिरोज शाह के पहले जो कि इक्ता प्रणाली जो थी वो वंशानुगत नहीं थी, लेकिन फिरोज शाह तुगलक ने जो कि इसको वंशानुगत बना दिया। थोड़ा सा हम इक्ता प्रणाली के संबंध में समझते थे, समझते कि क्या है इक्ता। जो को देखो इक्ता जो वर्ड है ना, ये एक राजस्व पद होता था, रेवेन्यू का एक पद होता था, जो जो इसको धारण करता था उसे इक्तेदार कहा जाता था या फिर वली कहा जाता था या फिर मुक्ति कहा जाता था। ठीक है, पहले क्या हुआ, जब तुर्की प्रशासन था उन्होंने अपने प्रशासन को समृद्ध बनाने के लिए आ, क्या किया इन्होंने, उनका जो उलेमा, उलेमा मतलब अभिजात वर्ग, मतलब जो मतलब जो बहुत ज़्यादा धनी वर्ग थे समाज में, उनको जो है कि एक एक राजस्व पद देना शुरू कर दिया, लेकिन उसके बदले में कुछ पैसे वो उनसे पहले लेते थे। ठीक है, तो जो राजस्व पद देते थे उसका नाम इक्ता रखा गया। ठीक है, अब इस पद को जब वो लेते थे तो ये जो कि पद उस समय तक आनुवांशिक नहीं था, उनको जो कि आपको एक बार बनाया गया तो फिर बाद में आपको हटाया भी जा सकता है। ठीक है, अब ये क्या करते थे, जो आपका उलेमा थे, जो अभिजात वर्ग था, ये इस पद को धारण करते थे, तो जब इस पद को धारण करते थे तो उनको मुक्ति या वली कहा जाता था। तो अब ये जो है कि इसमें अपना खर्चा निकल, ये जब राजस्व वसूली करते थे एक, एक किसी एरिया से, तो अपना खर्चा निकालते थे, इनके नीचे जो भी सैन्य दल था उसका खर्चा निकलता था, उसके पास उसके बाद जो राशि बचती थी वो किसके पास चला जाता था, राजा के पास भेज दिया जाता था, राजस्व वसूली का जो पार्ट बचता था। ठीक है, तो इस तरह से क्या करते एक तरह से ये राजस्व वसूली का काम करते थे। तो इक्ता समझ में आ गया आपको क्या है, इक्ता जो कि राजस्व वसूली के लिए बनाया गया एक सिस्टम था, जिसमें जो कि जो धनी वर्ग थे उस समय के, उनको जो कि इसका जो कि सूबेदार या कह सकते हो इस पद पर उनको नियुक्त किया गया था कुछ पैसे लेकर। ठीक है, तो चलो आपको समझ में आया होगा इसका जो कि देखो दोनों स्टेटमेंट सही है। क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन देखो आपसे कहता है निम्न पर विचार करना आपको स्टेटाइट कांस्य टेराकोटा। ठीक है, उपयुक्त में से किन सामग्रियों का हड़प्पा की आकृति या, या मूर्ति बनाने में उपयोग किया गया है। आपको कौन सी सामग्री का उपयोग किया गया आपको बताना है हड़प्पा में मूर्ति बनाने के लिए। ऑप्शन ए एक और तीन, बी है दो तीन, सी है एक दो, डी है सभी। तो देखो जो दसवां ये क्वेश्चन, इसका आंसर होगा क्या, अगर आप हड़प्पा सभ्यता को ध्यान से पढ़ोगे, उसमें जो आकृति मूर्ति बनी तो उसमें ये तीनों तीनों का प्रयोग किया गया, स्टेटाइट, कांस्य और टेराकोटा, तीनों चीज़ का प्रयोग किया गया। देखो टेराकोटा क्या था, मिट्टी की जो मूर्ति थी उनको पका कर बनाया जाता था, जब उनको पका दिया जाता था तो उसको क्या बोलते थे, टेराकोटा, ठीक है। और कांस्य मतलब कांसा था था ही, ठीक है। अब देखो इसमें जो कि देखो हड़प्पा सभ्यता में क्या होता था, धातु की भी मूर्ति मूर्ति बनती थी और पत्थरों की भी मूर्ति बनती थी, मेल और फीमेल दोनों की मूर्ति बनती थी, ठीक है। और पशु पक्षी की भी मूर्ति बनती थी, जैसे कुछ नाम देख लो आप, कुछ पशुओं के नाम, जैसे आपका बंदर का मूर्ति पाया गया है हड़प्पा से, ठीक है, कुत्ते की मूर्ति पाई गई, भेड़ की, मवेशी की जो कि मूर्ति पाई गई है, ठीक है। टेराकोटा मतलब समझ लो जब मिट्टी के मूर्ति जो को पका दिया जाता था तो उसको क्या बोलते थे, टेराकोटा बोलते थे। चलो मोहनजोदड़ो से आप देखोगे एक दाढ़ी वाले पृष्ठ की मूर्ति मिली है, है ना, तो वो भी जो कि आपका मोहनजोदाड़ो से मिला है। ये क्या है, एक स्टेराइड का बनी हुई मूर्ति है। स्टेराइड का मूर्ति कौन सा बना, जो दाढ़ी वाले पृष्ठ की मूर्ति बनी है वो स्टेराइड का बना हुआ है, वो कहाँ से मिला है हमको, मोहनजोदाड़ो से। तो हड़प्पा सभ्यता काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आप इसको पढ़िएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ चले। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, आपको ऐतिहासिक मंदिरों पर विचार करना है। सूर्य मंदिर कोणार्क, दशावतार मन, विष्णु मंदिर देवगढ़, थर्ड है विष्णु विरूपाक्ष मंदिर मैसूर, ठीक है। इन तीनों पर से आपसे पूछा है उनमें से कौन से नागर शैली से निर्मित है। ये तीन मंदिर आपसे इसमें पूछा कौन सा नागर शैली से, ऑप्शन है केवल एक, बी है केवल एक दो, सी है तीन, डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। देखो अगर आप थर्ड वाला स्टेप में देखो ना, विरूपाक्ष मंदिर मैसूर, मैसूर से आपको समझ में ये कहाँ पे हमारा जो लोकेटेड होगा साउथ में होगा, ठीक है। और जो नागर शैली की जो मंदिर थी वो नॉर्थ में ही बनती थी, साउथ में नहीं बनती थी। साउथ में जो मंदिरें आपकी बनती थी वो नागर शैली की नहीं होती थी, ठीक है। साउथ वाली मंदिर जो कि द्रविड़ शैली की होती थी। तो थर्ड वाला स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाता है कि विरूपाक्ष मंदिर तो नागर शैली में नहीं आएगा, तो थर्ड हम काट दें, ये वाला हमारा स्टेटमेंट गलत हो गया। एक देखो दोनों में तो मतलब सूर्य कोणार्क मंदिर जो है कि है, और जो दशावतार विष्णु मंदिर देवगढ़ ये तो यूपी में है, आपका ऊपर की तरफ है नॉर्थ में, तो ये नागर शैली में बिल्कुल सही है ये। तो पहला दूसरा सही है हमारा, तो इसका जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन बी होगा आपका, जो है कि थर्ड वाला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये आपका द्रविड़ शैली में है ना कि नागर शैली में। चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं, अलाउद्दीन खिलजी के संदर्भ में आपको निम्न कथनों में से कौन सा सही है ये बताना, मतलब तीन गलत होगा एक सही होगा। पहला स्टेटमेंट उसने गैर मुस्लिम तीर्थयात्रियों पर आरोपित जजिया कर समाप्त कर दिया। सेकंड करा उसके शासन में किसानों से किसी भी प्रकार भी भू राजस्व नहीं लिया जाता था। ओके, सेकंड कह रहा है उसने घोड़ों के दाग की प्रणाली आरंभ की थी। डी कह रहा है उसने दास प्रथा को समाप्त कर दिया। देखो ये चार स्टेटमेंट आपको बताना कौन सा सही है किसके संबंध में, अलाउद्दीन खिलजी के संबंध में। देखो जो इसने ये घोड़ों की दाग दाग वाली प्रणाली थी ये अलाउद्दीन खिलजी ने ही सही जो है कि शुरू किया था। ये तो काफ़ी ईजी एक तरह से अगर आपको, अगर आपने कभी भी अलाउद्दीन खिलजी पढ़ा होगा तो ये उसके साथ जरूर पढ़ा होगा, क्योंकि क्योंकि इसकी शुरुआत जो कि उसी ने की थी। क्यों? क्योंकि ताकि उसमें जो घोड़ों की गिनती होती थी उसमें कुछ ना कुछ हमेशा कम बेसी हो जाता था। क्यों? क्योंकि कुछ लोग उसको चोरी से बेच देते थे कुछ घोड़ों को, तो करप्शन काफ़ी होता था। तो करप्शन को रोकने के लिए उसने क्या किया, घोड़ों को नंबरिंग करना शुरू कर दिया। इससे उसको पता हो जाता था उसके पास कितने घोड़े हैं घोड़े हैं और कौन सा नंबर घोड़ा कभी है क्या नहीं है। ठीक है, तो ऑप्शन सी देखो सही है। अब बाकी जजिया का इसने नहीं समाप्त किया, ये भी गलत है। वो जो कि किसानों से कर वसूलता था, ये बिल्कुल सही है। ये जो बोला नहीं वसूलता था गलत बात है, वो जो कि किसानों से टैक्स लेता था। ठीक है, और इसके लिए उसने जो कि एक मुस्त खराज नाम का एक अधिकारी, मुस्त खराज, ठीक है, मुस्त खराज नाम का एक अधिकारी भी नियुक्त किया था, जो कि दोआब क्षेत्र और खालसा भूमि के किसानों से जो कि टैक्स वसूलता था। थोड़ा सा और हम अलाउद्दीन खिलजी के बारे में समझते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपका इतिहास में, तो इसको समझते हैं। ये देखो स्वयं को ईश्वर की प्रतिनिधि या ईश्वर की परछाई अपने आप को बताता था। ठीक है, इसने जो कि एक अच्छा काम किया था कि शराब और जुआ खेलने को प्रतिबंधित कर दिया था। ठीक है, और इसने जो कि प्रशासन में जो कि उलेमा, उलेमा मैंने अभी जैसा आपको बताया अभिजात वर्ग जो थे उस समाज के, उनके हस्तक्षेप को रोक दिया था कि अब उलेमाओं का जो कि प्रशासन में हस्तक्षेप नहीं होगा। इस वजह से जो कि उलेमा देखोगे अलाउद्दीन खिलजी से नाराज रहते थे। ठीक है, और इस इन्होंने क्या किया था, इन्होंने दाग प्रथा का आरंभ किया था, जैसे आपको पता ही है। जागीर व्यवस्था जो थी उसको समाप्त कर दिया था। ठीक है, जागीर व्यवस्था को समाप्त करके इसने क्या किया, सैनिकों को जो कि नगद वेतन देना आरंभ किया। ये ध्यान रखिएगा, सैनिकों को नगद वेतन देना शुरू किसने किया था, अलाउद्दीन खिलजी ने। इसने जो कि बाजार को बेहतर बनाने के एक बाजार व्यवस्था का निर्माण भी किया था। ठीक है, और ये देखो कुछ गांव के स्तर पर जो अधिकारी टाइप के होते थे, पंचायत टाइप, मुखिया टाइप के, जैसे खुद, मुकद्दम और चौधरी जो ये होते थे उस टाइम विलेज में, इनके जो विशेषाधिकार थे उसको इन्होंने समाप्त कर, इसने समाप्त कर दिया था। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। और जो ये जो भू राजस्व हेतु जो भूमि का मापन था, इसको इसने वैज्ञानिक विधि से शुरू कराया था। ये अलाउद्दीन खिलजी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो आपको ध्यान रखना चाहिए, कभी भी एग्जाम में आपको काम आ सकती है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, कुछ मृदा मृदभांड यानी मिट्टी के घड़े हैं और उसका कार्यकाल पूछ रहा है कि कब ये बना था। पहला स्टेटमेंट आपसे कह रहा है चित्रित धूसर मृदभांड, क्या ये ऋग्वैदिक काल में था? सेकंड कह रहा है गैरिक मृदभांड, क्या ये नवपाषाण काल में था? थर्ड कह रहा है उत्तरी काले पॉलिशदार मृदभांड, क्या ये हड़प्पा काल में था? तो आपको सही सुमेलित करना ऑप्शन है केवल दो, बी है केवल तीन, सी है केवल एक, डी है दो और तीन। तो देखो जो ये आपको बड़ा फेमस है उत्तरी काले पॉलिशदार का जो मृदभांड था, ये आपको अगर आपने पढ़ा होगा मौर्य साम्राज्य के बारे में तो वहाँ पे आपको ये काफ़ी प्रसिद्ध था उत्तरी काले पॉलिशदार। ये मौर्य कार्य में काफ़ी फेमस था, मौर्य काल में का था, ना कि हड़प्पा काल का था। और इस स्टेटमेंट हमारा तीन गलत हो गया तो डी गलत हो जाता है, बी गलत हो जाता है, बचता है आ, दो और एक, मतलब इसमें से एक गलत है एक सही है। तो देखो जो चित्रित धूसर मृदभांड है ये ऋग्वैदिक काल के समय में और ऋग्वैदिक काल के थोड़ा सा बाद, मतलब जब उत्तर वैदिक काल आता है तो उसमें काफ़ी फेमस हो जाता है। लेकिन इसकी शुरुआत जो कि ऋग्वैदिक काल में ही हो गई थी। तो इस तरह से आप देख सकते हो। तो चित्रित दूसरा मृदभांड जो पहला स्टेटमेंट स्टेटमेंट है वो सही है। सेकंड देखो गैरिक मृदभांड, गैरिक मृदभांड जो कि आपका नौ पाषाण काल में नहीं था, ये जो कि जब कांस्य युग चल रहा था, ठीक है, उस समय जो कि काफ़ी फेमस था गैरिक मृदभांड। गैरिक मृदभांड क्या होता था, कुछ ऐसे मतलब ज्यामितीय आकार के मतलब घड़े होते थे, उस पर ज्यामितीय आकार की कुछ नक्काशियाँ होती थी, ठीक है, तो मिट्टी के घड़े होते थे, तो ये जो कि कांस्य युग में था, ना कि नौपाषाण काल में। तो देखो हमारा थर्ड सेकंड गलत हो जाता है, पहला सही है, तो ऑप्शन ए केवल सी जो कि सही होगा हमारा, ठीक है। उम्मीद है आपको समझ में आएगा। चलते क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो राष्ट्रकूट के संदर्भ में आपसे बात कर रहा है। पहला स्टेटमेंट कर रहा है ग्रामपतियों और ग्राम लेखाकार का पद सामान्यतः वंशानुगत होता था, ठीक है। दूसरा कह रहा है सामंती प्रशासन का पूर्ण अभाव था। ओके, आपको पूछा कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट है केवल एक, सेकंड है केवल दो, सी है दोनों, डी है कोई नहीं। तो देखो आप फोर्टीन वाला अगर आप देखोगे अपना क्वेश्चन, तो इसमें जो आपका ये पहला स्टेटमेंट कह रहा है ये बिल्कुल सही है कि ग्रामपति और ग्राम लेखाकार का पद जो कि वंशानुगत कर दिया गया था, ठीक है। जब इनका पद वंशानुगत हो गया था तो क्या हुआ, ग्राम की जो समितियां थी और ग्राम समुदाय थे उनका महत्व जो कि कम हो गया। जब उनका महत्व कम हो गया तो ये अपना वर्चस्व शुरू करने लगे अपना मतलब ग्राम सभा के ऊपर। तो ये क्या होने लगा इससे कि सामंती प्रशासन जो है कि वो शुरू होने हो गया, सामंती प्रशासन का विकास होने लगा, ठीक है। यहाँ पे अभाव था, ये गलत हो गया, अभाव नहीं था ये, इसके कारण से जो कि सामंती विकास आरंभ हो गया, क्योंकि ये अपना वर्चस्व जो कि बढ़ाने लगे और जो ग्राम सभा और ग्राम समिति थी उनका उनके महत्व में कमी आने लगी, ठीक है। एक तरह से कह सकते हो जो डेमोक्रेसी था वो गिरने लगा था। तो यहाँ पे कह सकते हो आपका ये सेकेंड स्टेटमेंट गलत था क्योंकि अभाव नहीं था बल्कि सामंती प्रशासन जो कि बढ़ने लगा था। अब पहला स्टेटमेंट सही कि वंशानुगत होता था ग्राम पति, ग्राम पति और ग्राम लेखाकार का पद, तो ऑप्शन ए सही है, सेकंड वाला और सेकंड वाला हमारा गलत है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखो आपसे पूछा है निम्नलिखित विशेषताओं में से कौन सी उत्तर भारत में मौर्य पूर्व अवधि यानी छठी से चौथी शताब्दी ईसा पूर्व की थी, मतलब मौर्य के पूर्व की थी, ठीक है। उत्तर भारत की बात कर रहा है। आहत सिक्के, श्रेणी व्यवस्था और धान रोपाई की तकनीक, ये तीन बातें कर रहा है। आपसे पूछा इसमें से कौन सा सही है। ऑप्शन ए है केवल एक और दो, डी है दो और तीन, सी है एक और तीन, डी है डी है सभी। तो देखो ये तीनों चीज़ें जो कि आपको मौर्य के पूर्व जो कि देखने को काफ़ी ज़्यादा मिल रही थी। ये कह लो तरह से जब बौद्ध काल का शुरू शुरुआत हुआ था, आरंभ हुआ था, जस्ट उसी टाइम आहत सिक्के जो कि देखो कुछ ऐसे पंच मार्क जो सिक्का होता है, ठीक है, ये जो पंच मार्क वाला सिक्का होता है, ठीक है, उसी को क्या बोलते हैं हम लोग, आहत सिक्के बोलते थे, ठीक है। धान रोपाई मतलब देखो अगर आप बौद्ध धर्म में देखोगे जो पाली भाषा में ग्रंथ है, जो संस्कृत भाषा में ग्रंथ है, तो उसमें जो कि धन धान रुपाई, रुपाई जो वर्ड इसका काफ़ी बार जिक्र हुआ है। तो ये कह सकते हैं कि वहाँ मौर्य पूर्व अवधि के समय में इसका जो कि प्रयोग किया जाता था। श्रेणी व्यवस्था मतलब कि समाज में जो कि वर्गों की व्यवस्था एक तरह से थी, कौन सा ऊपर है कौन सा नीचे, इस तरह की बातें थी। तो ये भी जो कि मौर्य पूर्व में जो कि प्रचलित था। तो आप कह सकते हो वन टू थ्री तीनों बातें सही हैं, ठीक है। <clears throat> तो हम पहले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हमारा कहता है हमसे कि कुछ प्राचीन नाम दिए गए, आपको उसका आधुनिक नाम बताना है, कुछ नदियों के नाम है, ठीक है। पहला है परुषड़ी, क्या इसका नाम झेलम है। दूसरा विपाशा, क्या इसको ब्यास इसी नदी को कहते थे। तीसरा अस्किनी, क्या ये चिनाब नदी का नाम था, ठीक है। आपको इसमें बताना है कौन सा सही है, ठीक है। ऑप्शन ए है केवल एक और दो, बी है दो और तीन, सी है एक और तीन, डी है सभी, वन टू थ्री। तो देखो जो अगर आप देखोगे पहला जो परुषड़ी है ये जो कि रावी नदी को कहा जाता था, ठीक है। रावी नदी को ऋग्वेद के टाइम में जो कि परुषड़ी नाम से बुलाया जाता था। तो एक तो हमारा गलत है, एक गलत है, ऑप्शन ए हमारा एलिमिनेट हो जाएगा, सी भी एलिमिनेट हो जाएगा, डी भी एलिमिनेट हो जाएगा। देखो अगर बाकी हमको नहीं पता तो भी हमारा ऑप्शन बी आ जाता है। तो इस तरह से आप एलिमिनेट प्रोसेस का प्रयोग कर सकते हैं। तो और दूसरा देखो बी हमारा अपने आप से बी दो और तीन से होता है, बी पास है यानी ब्यास नदी को ही कहा जाता था, और अस्किनी यानी चिनाब नदी को ही जो है कि अस्किनी कहा जाता था। बाकी और कुछ नदी है इंपॉर्टेंट जो देख लो, जैसे गंडक नदी को, गंडक नदी को सदा नीरा कहा जाता था, ठीक है। झेलम नदी जो था यहाँ पे इसको जो कि वितस्ता नदी कहा जाता था, क्या कहा जाता था, वितस्ता, ठीक है। और उसके अलावा देख लो जो घग्गर नदी है, ठीक है, उसको दृशधंती, ठीक है, दृशधंती कहा जाता है। और सतलज को जो है कि सतुद्री कहा जाता था, इसका प्राचीन नाम क्या था, सतुद्री, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट नाम है नदियों के जो आप ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखो आपका करंट से है। हाल ही में भारत सरकार ने कोविड नाइन्टीन पीड़ित रोगियों के आपातकालीन उपचार हेतु रेमडेस रेमडेसिविर का प्रयोग करने की स्वीकृति प्रदान की है। इस संदर्भ में रेमडेसिविर के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। रेमडेसिविर देखो एक इंजेक्शन है जो कि कोविड के उपचार में काफ़ी यूजफुल है, ठीक है। पहला स्टेटमेंट आपसे करें, यह वायरल रोगों के उपचार के लिए भारत में आविष्कृत कम लागत वाली जेनेरिक दवा है। ओके, सेकंड करें, इसका उपयोग इबोला के विरुद्ध एक उपचार के रूप में किया गया है। देखो जो पहला स्टेटमेंट आपको सही बताना है, पहला स्टेटमेंट जो कह रहा है वो गलत है। ये भारत में आविष्कार नहीं किया गया था, इसका जो आविष्कार जो कि अमेरिका की एक कंपनी है गिलियड साइंसेस इंक कंपनी है, इसका नाम है, ठीक है, गिलियड साइंसेस इंक कंपनी है, इसके द्वारा जो है कि इसका आविष्कार किया गया था। और इंडिया ने जो कि अमेरिका से इसका जो कि पेटेंट पेटेंट खरीदा है और इंडिया जो कि इस, इस इंजेक्शन का प्रयोग भारत में जो कि कोविड नाइन्टीन के उपचार में कर रहा है। दूसरा स्टेटमेंट पहला तो गलत हो गया। दूसरा स्टेटमेंट देखो, इसका उपयोग इबोला के विरुद्ध किया जाता था, जी हाँ बिल्कुल सही है। यह जो कि मेन इसको इबोला के विरुद्ध जो कि बनाया गया था उपचार के लिए, ठीक है। तो अब इसका प्रयोग जो कि देख रहे हैं कि काफ़ी कारगर सिद्ध हो रहा है कोविड नाइन्टीन के इलाज में। तो इसका जो सही आंसर होगा option B. Okay, question number eighteen चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर एटीन। देखो एलोरा स्थित कैलाश मंदिर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। आपको एलोरा जो कैलाश मंदिर है उसके बारे में बात करना है। पहला स्टेटमेंट का यह विश्व की सबसे बड़ी एकाश्म संरचना है। ओके, सेकंड कह रहा है मंदिर के भीतर शेष साई विष्णु की विशाल प्रतिमा प्रतिष्ठापित की गई है। ओके, थर्ड कह रहा है विभिन्न मामलों में यह महाबलीपुरम के रथ के समान प्रतीत होता है, ठीक है। ये तीन स्टेटमेंट दिया होता है कौन सा सही है। ऑप्शन ए केवल एक, बी है दो तीन, सी है एक और तीन, डी है सभी। तो देखो जो पहला स्टेटमेंट है बिल्कुल सही है। आपका एलोरा मंदिर देखोगे आप महाराष्ट्र के औरंगाबाद जो कि औरंगाबाद में स्थित है।
ठीक है, एलोरा की गुफा है जो कि विश्व की सबसे बड़ी एकात्मक संरचना है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखोगे आपको कैलाश से समझ में आता है किसका, किस, किससे संबंधित होगा, ये भगवान विष्णु से संबंधित होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो विष्णु की जो बोले शेषशाही विशाल प्रतिमा, ये गलत है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तो विष्णु की जो शेषशाही विशाल प्रतिमा है वो देखो आपका जो है कि यूपी में जो आपका एक मंदिर है दशावतार मंदिर देवगढ़ में, वहाँ पे ये वाला जो कि शेष साई विष्णु की विशाल प्रतिमा देखने को मिलती है। ये आपका एलोरा में नहीं देखने को मिलता है। तो दो वाला गलत है, एक सही है। तो इस हिसाब से देखो आपका दो जाए वो काट दो, दो कट गया, एक सही है। तीसरा पे आप देखते हैं विभिन्न मामलों में यह महाबलीपुरम के रथ के समान प्रतीत होता है। देखो जो ऐसे स्टेटमेंट होता है ना, जो कंपेयर कर देता है आर्ट एंड कल्चर का टॉपिक किसी नॉर्थ का साउथ से किसी टेंपल का, ये बहुत थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है क्योंकि इतना बारीकी से कोई पढ़ता नहीं और इतने सारे टेंपल है कि सबको याद रखना मुश्किल है। फिर भी अगर आपको पता है तो आप जा सकते हो, क्योंकि देखो एलिमिनेट करने का कोई ऑप्शन नहीं मिला, अभी भी ए और सी में हम लोग फंसे हुए हैं। तो ये जो थर्ड स्टेटमेंट बोला बिल्कुल सही है, ठीक है। जब भी फिफ्टी फिफ्टी हो तो आप किसी एक ना एक ऑप्शन में जरूर जाइए, ठीक है। तो यहाँ पे थर्ड वाला स्टेटमेंट हमारा सही है। जी हाँ, महाबली के पुरम का जो रथ मंदिर है उसके समान ये काफ़ी प्रतीत होता है। तो आपका ऑप्शन सी सही होता है, एक और तीन। और देखो ये जो आपका एलोरा का मंदिर है, ये विरूपाक्ष मंदिर जो आपका कर्नाटक में है, ठीक है, उससे भी काफ़ी ज़्यादा समानता रखती है। उम्मीद है आपको समझ में आएगा। और एलोरा मंदिर में देखो क्या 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 बना है आकृति, शिव पार्वती का, शिव पार्वती जी का, सॉरी शिव पार्वती जी का जो कि आकृति बना, बनाया गया है, सीता हरण का दृश्य दिखाया गया है, रावण द्वारा पर्वत को हिलाने का विषय भी दिखाया गया है, ठीक है। इस तरह की कुछ चित्रित आकृतियाँ आकृतियाँ आपको एलोरा में दिखेंगी। चलिए, एलोरा और अजंता गुफाएं काफ़ी इंपॉर्टेंट, आप इसको आराम से पढ़िएगा दोनों को, हमेशा आपको कोई ना कोई क्वेश्चन इसमें से मिलता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला निम्न, निम्न कथनों पर विचार करें। ओके, आइए हम आप मिलकर विचार करते हैं। हम्म, पहला स्टेटमेंट कह रहा है चार्वाक इस दर्शन का मुख्य प्रतिपादक था। ओके, ये चार दर्शन दिए गए आपको, इसमें बता रहे हैं कौन सा ये किसके बारे में सही बात कर रहा है। चार्वाक जो कि इस दर्शन का मुख्य प्रतिपादक था। ओके, सेकंड कह रहा है इस दर्शन की प्रकृति भौतिकवादी है। ओके, इस थर्ड कह रहा है इसने किसी अन्य लोक में अविश्वास को प्रदर्शित किया और अलौकिक सत्ता के अस्तित्व को अस्वीकार किया। मतलब अलौकिक सत्ता मतलब जैसे भगवान की सत्ता में या जो परमात्मा की सत्ता है उसको मानने से इनकार किया है, ठीक है, ये बात करें तो देखो ये जो आपका स्टेटमेंट है ये ऑप्शन सी लोकायत सही है। लोकायत को ही जो कि चार्वाक दर्शन के नाम से जाना जाता है, इसका अदर नाम, अदर नाम जो कि चार्वाक दर्शन का ही नाम लोकायत है, जो कि एक भौतिकवादी प्रवृत्ति की बात करता है। मतलब वो इस लोक में अगर हम लोग जो हैं इसकी बात करता है, ना कि परलोक, मतलब कि दूसरे भविष्य में मतलब कि अगले जन्म में क्या होगा इस सब की बात नहीं करता है वो, ठीक है। वो जो भी बात करेगा इसी जन्म की बात करेगा और इसी जन्म के आधार पर जो कि सब कुछ बातें करता है। और लोग बोलते हैं लोग आराम से खाओ पियो मस्त हो, चाहे उधार लेके खाओ चाहे जैसे खाओ, खाओ पियो मस्त रहो, ये उसका जो है कि सिद्धांत है चार्वाक दर्शन का, ठीक है।
तो इस तरह से हमने इसको समझ लिया। चलिए आगे चलते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक भी एक बात ये ध्यान रखना, ये जो कि आध्यात्मिक जो होता है ना कि आध्यात्मिक उद्धार होगा, हमको तप करना चाहिए, करना चाहिए, तो इन सब की बात को खारिज करता है ये चार्वाक दर्शन, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये भौतिकवादी प्रवृत्ति को, को जो कि प्रमोट करता है। तो ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। इसी को जो है कि हम लोग क्या कहते हैं, लोकायत दर्शन भी कहते हैं, एक अदर नाम है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी चलते हैं, मौर्योत्तर यानी मौर्य के बाद के समय के बारे में बात कर रहा है, कौन सा सही है आपको बताना, ठीक है। ऑप्शन ए कह रहा है शक संबत महानतम शक शासक रुद्रदामन फर्स्ट द्वारा आरंभ किया गया है, क्या ये सही है? देखो अगर आप ये स्टेटमेंट पढ़ोगे ना, ऑप्शन ए आपका, तो ये गलत है। जो शक संबत है आपको भी आपने थोड़ा बहुत पढ़ा, आपको पता होगा ये किसने स्थापित किया था, कनिष्क के द्वारा 78 ईस्वी में जो कि इसको स्थापित किया गया था। तो पहला स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन देखते हैं, कुषाण वंश की स्थापना कनिष्क द्वारा की गई थी। ये जो आपका कुषाण वंश की स्थापना की बात कर रहे हैं ना, ये भी गलत है, कनिष्क द्वारा नहीं की गई थी। कुषाण वंश की स्थापना अगर आप देखोगे तो एक कुजुल कैडिफाइसिस करके है, इनके द्वारा जो कि इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। और देखो आ, आपका सी ऑप्शन है, भारत में ईसाई धर्म प्रचारक सेंट थॉमस के अधीन गोंडो फंड के दरबार में आए थे। जो ईसाई धर्म प्रचारक थे सेंट थॉमस, वो किसके दरबार में आए थे? गोंडो फंड। देखो गोंडो फंड के दरबार में आए थे, ये बिल्कुल सही आपका ऑप्शन है। यहाँ पे सी वाला, ये जो आपका ईसाई थे ये क्या था, हिंद यवन थे, ठीक है। ये गोंडोफन जो राजा थे ये हिंद यवन थे, इन्हीं के समय में जो कि ये सेंट थॉमस जो कि आए थे अपने ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार करिए। ये एनसीईआरटी से सीधा सीधा स्टेटमेंट उठा लिया गया है, ठीक है। डी कह रहा है हिंद यवन शासक मिनांडर ने जैन धर्म को अपनाया। जी नहीं, जैन धर्म नहीं, इन्होंने जो कि बौद्ध धर्म को अपनाया था, ठीक है। मिनांडर का जो एक संवाद भी होता है बौद्ध धर्म से संबंधित भिक्षु, बौद्ध भिक्षु से, याद होगा आपको। तो उसी समय जो इन्होंने जो कि बौद्ध धर्म को अपनाया था, जैन धर्म को नहीं। तो ऑप्शन डी भी गलत है, जो हमारा सही ऑप्शन होगा ऑप्शन सी होगा, ठीक है। ये सब क्वेश्चन देखो काफ़ी कठिन होते हैं। मैक्सिमम बच्चे जो कि आप मान के चलो 99% बच्चे जो कि ऐसे क्वेश्चन को अगर ऑप्शन से एलिमिनेट होता है तो अगर ऐसे इस टाइप वाला स्टेटमेंट अगर एक दो और मिल जाए ना तो मुश्किल है कि इसको सही कर पाए, क्योंकि इतना बारीकी से कोई नहीं पढ़ता है, ना ही यूपीएससी भी इतना बारीकी से पूछती है, ठीक है। यूपीएससी भी पूछेगी अगर कोई बारीकी वाला स्टेटमेंट तो उसके साथ दो तीन ईजी देगी जो जिसको कि आप एलिमिनेट करके आप वहाँ पर पहुँच सकते हो। चलो next question, question number twenty one हम देखते हैं। अकबर द्वारा निम्न में से कौन से सामाजिक एवं शैक्षणिक सुधार आरंभ किए गए, ये आपको बताना है, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट का उसने संपूर्ण मुगल साम्राज्य में सती प्रथा को पूर्णतः प्रतिबंधित कर दिया, ओके। सेकंड करा उसने विधवा पुनर्विवाह को वैधता प्रदान की, ओके। थर्ड करा उसने धर्मनिरपेक्ष विषयों पर अधिक बल देने के लिए शैक्षणिक पाठ्यक्रम को संशोधित किया। देखो जो पहला स्टेटमेंट करा कि उसने साम्राज्य में सती प्रथा को पूर्णतः प्रतिबंधित कर दिया, जी नहीं, गलत है। उसने प्रतिबंधित तो किया था, बैन लगा था, लेकिन जो स्त्रियां अपनी इच्छा से जो कि सती प्रथा को अपनाना चाहती हैं, सती होना चाहती वो कर सकती थी, इसकी अलाउ थी। लेकिन अगर जबरन, लेकिन जबरन सती प्रथा को जो कि इन्होंने जो कि बैन किया था। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा देखो, इसने विधवा पुनर्विवाह को वैधता दी थी। जी हाँ, बिल्कुल सही, अकबर ने जो कि विधवा पुनर्विवाह को और प्रौढ़ विवाह को जो कि मान्यता प्रदान दी थी। तीसरा देखो, उसने धर्मनिरपेक्ष विषय, मतलब ऐसे विषय जो जिसमें जो कि धर्म की बात ना हो और मतलब कि कुछ और बात हो, जैसे आपका भूगोल हो गया, खगोल शास्त्र हो गया, ठीक है, गणित हो गया, ज्यामिति हो गया, इन सब सब्जेक्ट को, इन सभी जो विषय थे इन पे जो कि शैक्षणिक पाठ्यक्रम को, को संशोधित कर इस पे जो कि अधिक बल दिया, तो ये भी सही है। तो हमारा दो तीन सही है, पहला गलत है, ऑप्शन बी हमारा सही होता है। थोड़ा सा अकबर के बारे में और देखते हैं कि अकबर ने और क्या-क्या किया था। देखो अकबर ने उस टाइम जो कि शराबबंदी और मदिरा बंदी पर रोक लगाई थी। इन्होंने जो कि आपका बहुविवाह के विरुद्ध, ये जो है कि बहुविवाह के विरुद्ध थे, इन्होंने बोला कि बहुविवाह नहीं होना चाहिए समाज में, लेकिन एक शर्त थी, अगर मान लो कोई फर्स्ट वाइफ है, अगर उससे जो कि बच्चे नहीं हो रहे तो, तो उस कंडीशन में जो कि व्यक्ति जो कि दूसरी विवाह या तीसरी विवाह कर सकता है, लेकिन अगर सामान्य कंडीशन में नहीं कर सकता, ये उन्होंने प्रतिबंधित किया था। और इन्होंने दूसरा एक ये भी बात कहा था जो शादी के मैरिज की एज थी ना, तो बॉयज़ के लिए इन्होंने फिक्स किया था सिक्सटीन ईयर और गर्ल्स के लिए इन्होंने बोला था फोर्टीन ईयर मिनिमम होना चाहिए, ठीक है, इससे नीचे नहीं होना चाहिए। इस तरह की देखो कुछ सुधार, सामाजिक सुधार जो कि अकबर ने किए थे। तो चलो देखते हैं question number twenty two, next question अपना, मुगलों के अधीन जमींदारों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। आपको जमींदारों के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिया है, उस पर आपको विचार करना है। तो पहला स्टेटमेंट आपसे कह रहा है उन्हें भू राजस्व की वसूली करने का वंशानुगत अधिकार प्राप्त था। ओके, सेकंड कह रहा है इनका अपनी जमींदारी के अंतर्गत शामिल समस्त भूमि पर स्वामित्व होता था तथा किसानों का भूमि पर कोई अधिकार नहीं होता था। ओके, थर्ड कह रहा है विद्रोह के भय के कारण उन्हें सैन्य दल रखने से प्रतिबंधित किया गया था। देखो तीन स्टेटमेंट है, आपको सही ऑप्शन पूछा है, ठीक है, सही स्टेटमेंट कौन सा होगा ऑप्शन? ऑप्शन ए है एक और दो, दो, सी है केवल एक, डी है एक और तीन। तो देखो जो पहला स्टेटमेंट है आपका ये, ये बिल्कुल सही है कि उन्हें भू राजस्व जो जमींदारी थे मुगल के समय में, उनको जो कि भू राजस्व की वसूली का वंशानुगत अधिकार प्राप्त था, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। और सेकंड स्टेटमेंट जो कह रहा है कि वो समस्त भूमि का स्वामित्व होता था और किसानों का भूमि में कोई अधिकार नहीं होता था, ये गलत बात है। वो देखो उसके अंतर्गत जितनी भी भूमि आती थी जमींदार के अंतर्गत, वो उसका स्वामी, समस्त भूमि का स्वामी नहीं था। जब तक किसान जो कि राजस्व दे रहा है तो तब तक जो कि किसान अपनी भूमि का मालिक होगा, वो स्वामी होगा, ठीक है, ना कि जमींदार। तो ये सेकेंड स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाता है। और थर्ड स्टेटमेंट देखो, विद्रोह के भय का उन्हें सैन्य दल रखने का प्रतिबंध, जी नहीं, वो भी जो कि अपना सैन्य दल रखते थे, जैसे घुड़सवार रखते थे अपना, कुछ पैदल सैनिक रखते थे, तो तोपची सैनिक अपना कुछ छोटा सा एक सैन्य दल रखते थे हमेशा अपने पास साथ, ठीक है। तो दो तीन गलत हो गया, हमारा पहला स्टेटमेंट सही है, तो पहला स्टेटमेंट केवल सी में है, तो ऑप्शन सी हमारा सही होता है। चलते हैं next question, question number twenty three. Question number twenty three एक वर्ड है रहट, आपसे पूछा ये किससे संदर्भित है। ऑप्शन ए है आपका सिंचाई हेतु जल निकालने के लिए, एक सेकेंड <clears throat> फिर से ये गलती हो गया। चलो रहट वर्ड की तरफ हम लोग पढ़ रहे थे कि रहट वर्ड किससे संबंधित है ना। पहला स्टेटमेंट आपका सिंचाई से संबंधित, दूसरा मस्जिदों या मंदिरों को भूमि अनुदान जो दिया जाता है उससे संबंधित है क्या। थर्ड बोला क्या ये बंधुआ श्रमिक से संबंधित है। तो अब फोर्थ बोला क्या ये दिल्ली सल्तनत के अधीन दक्कन क्षेत्र में विशाल कृषि भूखंड है, क्या इसी को हम लोग रहट बोलते थे। ये चार ऑप्शन आप बताओ।
थोड़ा सा रिकॉल करने की कोशिश करो। देखो ये ऑप्शन ए सही है, सिंचाई हेतु जो कि जल निकालने के लिए प्रयुक्त किया जाता था। ये जो उत्तर भारत में जब आप कुओं से जल निकालते थे या सिंचाई वगैरह करते थे, जैसे भी किसी भी तरह से जल निकालते तो उसको क्या बोला जाता था, रहट वर्ड दिया जाता था। ये एनसीईआरटी से सीधा पिकअप क्वेश्चन है, ये शायद आपका यूपीएससी के एग्जाम में भी आया हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सा प्रसिद्ध कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति का सृजन करता है? ठीक है, कौन से तीन व्यक्ति जो कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति कहे जाते हैं? ऑप्शन ए आपका पंपा, पोन्ना और रन्ना, बी है त्यागराज, मुत्तुस्वामी और श्याम शास्त्री, सी है नन्याय तिक्कन एवं एरा प्रगेटा एरेन, ठीक है, डी है समंदर सुंदरन और अप्पर। देखो अगर किसी का नाम लेने में त्रुटि हो गई तो उसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा, क्योंकि ये थोड़ा सा साउथ का नाम है तो प्रोनाउंस करने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, ठीक है। तो फिर भी आप पढ़ लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो देखो यहाँ पे कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति की बात करें तो देखो इसका जो सही ऑप्शन है, ऑप्शन इसका आप देखोगे ट्वेंटी फोर का तो ट्वेंटी बी हो जाएगा, ट्वेंटी फोर का बी। त्यागराज, मुत्तुस्वामी और श्याम शास्त्री, ये जो है कि एक, एक बार करंट का न्यूज़ भी था, कुछ ऐसा करंट में इशू आया था शायद लास्ट ईयर, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, तो वहाँ पे भी इसकी बात की गई थी। तो इसी वजह से शायद ये न्यूज आपका क्वेश्चन बना होगा। तो कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति किसे कहा जाता है? त्यागराज, मुत्तुस्वामी और श्याम शास्त्री। और एक चीज़ थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं बाकी जो हैं, जैसे ये आपके आ, <clears throat> हम्म, सी वाला जो है नन्याय, तिक्कन एवं एरा प्रेग प्रेगड्डा एरेन, ये क्या कहे जाते थे? ये देखो आपके तीन कवि कहे जाते हैं, ठीक है, तीन प्रसिद्ध कवि थे, इन्हें कवित्रम के नाम से जा, जा, जाना जाता है, यानी इन्हें कवियों का मूर्ति कहा जाता है, त्रिमूर्ति, ठीक है, इन्हें कवित्रम के नाम से जाना जाता है, जिसका अर्थ होता है तीन कव, त्रिकवियों का मूर्ति, ठीक है। और ये देखो जो संबंधर, सुंदरर और अप्पर था, ये क्या था, सातवीं एंड आठवीं शताब्दी के समय में तीन विख्यात तमिल कवि थे। ये संबंधर, सुंदरर और अप्पर बहुत ही फेमस जो कि तमिल कवि थे। कौन से कवि थे? तमिल कवि थे, ये ध्यान रखिएगा। और आपका जो यहाँ पे दिया गया है पंपा, पोन्ना, रन्ना, ये जो कि प्राचीन कन्नड़ साहित्य के त्रिरत्न है, ये कन्नड़ साहित्य से संबंधित है। पंपा, पोन्ना और रन, ये किससे संबंधित है? कन्नड़ साहित्य से संबंधित त्रिरत्न है, ठीक है, ये आपको समझ में आएगा उम्मीद है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव और आज का लास्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव आपसे कह रहा है, इसमें महाभारत की कथाएं गाथा गीत के रूप में गाई जाती हैं और रात्रिकालीन प्रदर्शन के लिए एक या दो घटनाओं को चुना जाता है। ओके, मुख्य गायक पूरे प्रदर्शन के दौरान सतत रूप से बैठा रहता है और सशक्त गायन और सांकेतिक भंगिमाओं के साथ वह एक के बाद एक सभी चरित्रों की भाव भंगिमा का अभिनय करता है, ठीक है। ये एक स्टेटमेंट है, आपको बताना ये किसके वर्णन कर रहा है, किस क्षेत्रीय संगीत का वर्णन कर रहा है। क्या ये लमन है, क्या ये मांडो है, क्या ये विल्लू पत्तू है, क्या ये पंडवानी है?
ठीक है, पंडवानी की बात करें तो देखो ये ऑप्शन आपका क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव है, ये इसका जो सही आंसर वो ऑप्शन डी सही होगा आपका। ये पंडवानी की बात करें, पंडवानी कहाँ हमारा चलता है, छत्तीसगढ़ के एरिया में चलता है, ठीक है। छत्तीसगढ़ का एक ये जो कि लोक क्षेत्रीय संगीत है, वहाँ पे इस तरह के दृश्य महाभारत से लेकर कथाएँ जो कि प्रदर्शित किए जाते हैं। चलो हम एक्सप्लेन सीरीज में देख रहे थे, बाकी आप जो लमन है, मंडो है और विल्लू पत्तू है, इसके बारे में भी थोड़ा सा जान जाते हैं। यहाँ पर देखिए आप पंडवानी के बारे में हम लोगों ने देख लिया था, ठीक है। पंडवानी जो हमारे पास स्टेटमेंट था वही बात यहीं पे कही गई है। लमन देखो, लमन जो कि आपका हिमाचल प्रदेश में है, इसमें क्या होता है, बालिकाओं का एक समूह एक छंद गाता है तथा लड़कों का एक समूह गीत के माध्यम से उसका उत्तर देता है। मतलब मतलब गीत का जो भी क्वेश्चन आंसर चलता है, एक तो कुछ लड़कियां बैठी है जो कुछ बात करती है, कुछ बात कहती है, तो उसका जवाब जो इधर लड़के का एक ग्रुप लड़कों का बैठा है वो उसका आंसर देता है, ठीक है। काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। तो इस तरह का जो होता है ये कहाँ होता है, हिमाचल प्रदेश में आपको देखने को मिलता है, ठीक है। और देखो फिर उसका माडो है, माडो आपका गोवा में होता है, गोवा का एक प्रसिद्ध क्षेत्रीय संगीत है। इसमें क्या होता है, मंद लयबद्ध की रचना होती है। और इसमें देखो पुर्तगाली शासन के दौरान गोवा में व्याप्त प्रेम, दुख, सामाजिक अन्याय, राजनीतिक विरोध से संबंधित एक छंदबद्ध की यह संरचना है, ठीक है। और लास्ट जो था बिल्लू पाट, बिल्लू पाट देखो आपका तमिलनाडु में, इसमें क्या है एक वाद्य यंत्र होता है जो कि धनुष के आकार का होता है, ठीक है। उस वाद्य यंत्र की इसमें जो कि प्रमुख भूमिका होती है। अब ये क्या करता है, इसमें जो गायक होता है वो मुख्य प्रदर्शनकर्ता की भूमिका निभाता है, वह प्रमुख वाद्य यंत्र बजाता है जो धनुष के आकार का होता है। और गीत को सैद्धांतिक विषयों पर आधारित होता है तथा इसमें अच्छाई की बुराई पर विजय पर बल दिया जाता है। इस तरह की बात जो कि विल्लू पाट में किया था, जो कि तमिलनाडु का एक क्षेत्रीय संगीत है, ठीक है दोस्तों। ये आज के हमारे पच्चीस एम सी क्यू हो गए पूरे। कल हम चलते हैं इसके आगे ट्वेंटी सिक्स से फिफ्टी एम सी क्यू देखेंगे एन सी इंडिया का। तो अगर आपको चैनल की चीज़ें आपको अच्छी लगी तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल से जुड़े रहें। धन्यवाद दोस्तों।